गोरखपुर में इंडिया न्यूज की खबर का बड़ा असर हुआ है। कंडक्टर की नौकरी पाने वाली शिप्रा दीक्षित को न्याय मिल गया है। शिप्रा दीक्षित रोडवेज विभाग में नौकरी करती है। शिप्रा दीक्षित जब मां बनी तो उसे महज छह महीने की मैटरनिटी लीव मिली, लेकिन लीव समाप्त होने के बाद शिप्रा फिर से कंडक्टरी शुरू कर दी और पांच महीने के बच्चे को गोद में लेकर बस में धक्के खाते हुए टिकट काटती। इंडिया न्यूज की नजर इस मां पर पड़ी और हमारी टीम ने इस खबर को प्रमुखता के साथ दिखाया, जिसका असर यह हुआ कि प्रशासन ने 24 घंटे के अंदर मामले पर संज्ञान लिया और महिला को ऑफिस से अटैच कर दिया। यानी कि अब ये महिला ऑफिस में एमएसटी बन रही है और शिप्रा को न्याय मिलने के बाद शिप्रा ने इंडिया न्यूज का धन्यवाद भी किया है। इस महिला से खास बातचीत की हमारे संवाददाता सुशील कुमार ने।
एक बार फिर से इंडिया न्यूज़ की खबर का असर हुआ है। बड़ी प्रमुखता से इंडिया न्यूज़ ने सुप्रा दीक्षित नाम की एक महिला का जो है खबर दिखाया था, क्योंकि ये वो महिला है रोडवेज बसों में अपने मासूम बच्चे को लेकर के टिकट काटने का काम कर रही थी। तमाम तरह की परेशानियां थी, लेकिन अपने मासूम को जिगर से लगा करके, अपने सीने से लगा करके अपने फ़र्ज़ को अंजाम दे रही थी और अधिकारियों से लगातार ये गुहार लगा रही थी कि उन्हें ऑफिस अटैच कर दिया जाए, लेकिन शायद उन अधिकारियों तक इनकी आवाज़ नहीं पहुंच रही थी, जिसका काम इंडिया न्यूज़ ने किया। और इंडिया न्यूज़ ने जब इस खबर को दिखाया तो इस मामले को संज्ञान में लेते अधिकारी ने आज तत्काल आप देखेंगे कि उन्हें ऑफिस में अटैच कर दिया है। अब वो एमएसटी यहाँ पे बना रही हैं और ऑफिस में अटैच हो गई हैं। अब वो बड़े आराम से अपने बच्चे की यहाँ पे देखभाल भी कर सकती हैं, क्योंकि ये बच्चा महज पाँच महीने का है। और आप देखेंगे इस मासूम बच्चे को किस तरीके से ऑफिस में लेकर के अब वो अपने काम को कर रही हैं। अब उन्हें अच्छा लग रहा है, क्योंकि जो बसों में बैठ करके ले करके अपने बच्चे को टिकट काटना और पैसे को कलेक्ट करना और उसके बाद से फिर देर रात तक घर आना, काफ़ी मुश्किलों का सामना ये कर रही थी। लेकिन आज जब ये अब ऑफिस में अटैच हो गई हैं तो इनके लिए काफ़ी सहूलियत हो गई है कि अपने बच्चे की देखभाल भी कर सकती हैं और ऑफिस का काम भी कर सकती हैं। शिप्रा दीक्षित जी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे ही बात करते हैं। इंडिया न्यूज़ ने आपको खबर को बहुत प्रमुखता से दिखाया, उसका असर भी हुआ, आपको ऑफिस में अटैच कर दिया जाएगा, क्या कहेंगे और कितनी परेशानी थी इसके बारे
मैं बहुत शुक्रिया करना चाहूँगी फिर से एक बार तहे दिल से कि आप लोग की बदौलत आज हम ऑफिस में काम कर रहे हैं और हमने अपनी गुहार लगाई थी, लेकिन हमारे अधिकारियों ने उनको नहीं लिया सीरियस, लेकिन आप लोगों की बदौलत आज हम यहाँ पे काम कर रहे हैं। हम बहुत खुश महसूस कर रहे हैं, अपने बच्चे की भी देखभाल अच्छे से कर पा रहे हैं।
में? कितनी परेशानी हो रही थी?
बहुत बहुत दिक्कत हो रही थी सर, बता नहीं सकते। मतलब आप इमेजिन कर सकते हैं कि बस में खड़ा होकर टिकट बनाना है, बच्चा है बिल्कुल नवजात, अभी छः महीने का भी बच्चा नहीं है, सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग पे ही डिपेंड करता है और कुछ बाहर का हम कुछ दे भी नहीं सकते उसको। चार घंटे की जर्नी जाने की आने की, चार घंटे की, उस बीच बच्चा नहीं हैंडल कर पा रहा था। बसों में हवा लगते हैं, ठंड लगता है ज़्यादा, बच्चे के लिए बहुत बड़ी चीज़ वो थी, बहुत रिस्क मैं उठा रही थी अपनी जॉब को लेके। हाँ, कोविड काल भी चल रहा है और भीड़ देख के बच्चा अभी भीड़ में इतना ज़्यादा नहीं बैलेंस बना पाता है, तो वो रोते हुए जाता था, रोते हुए आता था। अब अच्छा लग रहा है, अब बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं यहाँ आई हूँ।
बस यही कहना चाहूँगी कि मतलब अगर आप गलत नहीं हो तो आप अपनी आवाज़ उठाओ, आप दबो मत। मेरे वो जो थे, जो भी थे, मेरे जो काम थे, मेरा सच में मेरा पोस्ट था टिकट काटना, मैं बस में गई टिकट काटने और मुझे यहाँ प्रोग्राम था नारी सशक्तिकरण का, तो उस उसमें मीडिया पर्सन आए थे, उन्होंने वो देखा और फिर उस चीज़ को कवर किया और उसे न्यूज़ पे दिखाया। हमें नहीं पता था कि ये चीज़ हो जाएगी और आप लोग मेरी आवाज़ उठाएंगे। ये चीज़ें इत्तेफाकन हुई हैं, जो भी हुई हैं, लेकिन मेरा बहुत बड़ा बहुत बड़ा सहयोग आप लोगों ने किया है। इंडिया न्यूज़ के को भी मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगी।
तो बिल्कुल निश्चित रूप से एक आवाज़ जो इंडिया न्यूज़ ने उठाई है।